हालो माई दियर फ्रेंड वेल्कम बैक टू माई यूट्यूट चैनल और कैसे हैं आप सभी लोग आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे खुशहाल होंगे और सावन के सुमवार की धेर सारी वाली सुपकामना है आप लोगों को आप लोगों के लिए सावन बहुत ही मंगल मैं हो और स्वास्त वर्दक हो क्योंकि कोरोना चल रहा है इसलिए देखिए मेरे जो बेल लगाई थी ना मैंने उसमें भी फ्लार खिल चुके और मैंने बनाया है कॉम्बो पैक पहला है यहां पे साबुदाना खिचडी जिसे मैंन साबुदाने खिचडी हमने कैसे बनाई थी यहां मैंने लिया है सोग्ड 250 ग्राम के करीब साबुदाना है यह और यह मैंने दो से तीन घंटे के लिए भिगा दिया था पुनी हुई मुंफिली है और यहां पे मैंने लिया आलू लैमन जूस कटी हुई हरी मिर्च कटा अध्रक चोटा सा टुकड़ा जो कि ऑप्शनल है काली मिर्च पाउडर सेंधा नामक सीरा क्योंकि यह व्रत स्पेशनल है इसलिए सेंधा नामक लिया आप चाही तो साधा नामक ले सकते जिनका व्रत नहीं है वो यहां मैंने काव घी लिया है अमूल का आप चाहे तो कोई आप चाहे तो कट कर सकते हैं अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लिजेगा और बैल आइकन जरूर से प्रैस किसी का जिससे की आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे मेरे सारे यहां मेरा घी गर्म हो गया है और अब मैं एड़ करूंगी अपना ज प्लैटर होने दूँगी और थोड़ा सा स्टर कर दूगी जिसे कि यह जले नहीं यहां मैंने एड़ किया है अरी मिर्च एड़ किया है आलू आलू हमेशा खिच्डी जब बनाते है साबुदने की तो हमें थोड़ा सा फ्राय कर लेना चाहिए इससे कि इसका स्टार्च इसे मैंने ग्रेट कर लिया था आप चाहे तो पीस करके भी डाल सकते है या बारिक पर चॉप करके भी डाल सकते है एड़ कर रही हूं वन फोर्थ काली मिर्च पिसी हुई वन फोर टीस्पून यहां पर एड़ किया है मैंने नमक सेंधा वाला थोड़ा ही करना ज्यादा न इससे मैं पहले ही मिला ले रही हूं। जिसे मिक्स करने में असानी होगी। आप चाहे तो गड़ाई में जब डाले तबी मिला सकते हैं मैं यहां ऐसे ही मिलाती हूँ यहां एड़ किया है मैंने काली मिर्च पाउडर वन टीस्पून के करीब है और इसे अच्छा सा स्टर दे दूँगी बड़ी असा बैलेंस्ट मिक्स कर दूँगी इसे जैसे कि नम्मक और काली मिर्च असे मिल जाए और यहां पर मैंने एड़ कर दिया है आलू अपना स्टार्ची और आलू भी होता है तो यही कारण होता है हमारी जो खिचडी है कई बार चिपक जाती है ठंडी होने के बाद लेकिन अगर इस प्रोसेस से बनाएंगे तो वो कभी भी नहीं चिपकेगी आप मेरे साथ लास्ट टक बने रहेगा जिससे कि मैं एक और इंग्रीडिन बताऊंगी जिससे कि आप ही किचडी कभी भी नहीं चिपकेगी जब ठंडी हो जाए तब यह आप चाहें जितनी बार गर्म करें तक यहां मैंने एड़ किया है शुगर आदा चमच के करीब इसे मीठी नहीं होगी टेस्ट बैलन्स होगा बट अगर आप इसको अवोइड करना चाहें तो अवोइड कर सकते हैं लेमन जूस एड़ कर रहे हूं अब मैं यहां पर और गैस कर दूँ कि बंद क्योंकि अब मैं गार्निशिंग करूंगी और गार्निशिंग जब हम करते हैं तो गैस हमारी बंद होनी चाहिए जिससे कि हमारे जो फ्लेवर है ओवर कुक ना हो जाएं और टेक्शर भी नॉर्मल रहे उसका जो कि हमें चाहिए और स्वाद भी अच्छा रहे यह देखी यह अब भी इतनी कहली कहली और यह रख देने के बाद भी खिली-खिली रहेगी आप जाएं इसे कितनी और यह शेंग दना का पाउडर याने मुंग फुली का पाउडर यही था मेरा इंग्रीडियंट जो मैं लास्ट में आइड करने वाली हूं आप इसे अवाइड भी कर सकते हैं लेकिन आपको अगर खिचरी स्वादिष्ट और खेली-खेली बनानी है और महाराष्ट्रीन स्ट लिए गुलाब का एसेंस मतलब रोज एसेंस नहीं हो तो आप अवाइड कर दीजेगा कोई ज़रूरी नहीं है और इलाइची लिए 2-4 बदाम की कत्रन लिए है थोड़ी सी किश्मिश लिए थोड़ी सी चिरोंजी लिए थोड़ी सी मखाने का पाउडर लिया है थोड़ा स लिए सकते हैं जो आपके पास में हो वही अब मैंने यहां रख दिया बरतन उसमें एट करूंगी तूथ और उसे गर्म होने के लिए रखतूंगी आप लोग मेरे साथ एंड तक इसलिए रहा किजिए कि मैं वीच वीच में बहुत सारी टिप्स दिए चोटी-चोटी सी जो बिगनर्स को बहुत यूसफुल रहने वाली है क्योंकि जो स्मार्ट कुक है वो तो अच्छी कुकिंग करते ही है लेकिन जो नई नहीं कुकिंग सीख रहा है उनको छोटी-चोटी टिप्स की बहुत सबरत होती है तो प्लीज एंड तक देखा कीजिए मेरा वीडियो सब्सक्राइब तो थोड़ा सा जबता लेघ्ञा और मोटा ले रहा है सबुदाना बढ़ा ले रहे हैं तो से कम ले सकते हैं आपके पास जो साबुदाना हो आप वैसे यूछे जाऊँगा एक टिप दन चांगे यहां पर मैं की अगर आपका साबुदाना कच्छाप एड करने तो दूद को अच्छे से बॉइल होने दीजेगा फिर एड कीजेगा जिसे कि आप साबुदानी की कुकिंग फास्ट हो जाएगी मैंने एड की यहां पे चीनी और चीनी में थी थोड़ी सी इलाइची जो की चीटियों की वज़े से दाल देते हूं सकते हो ऑड़ अगर सकते हैं अर इसम टाली और आपनेमा फिर से यह तो जाथ का दूबल के पा нравится है वाओट इति आपक झgen यहां में हुलत एढ़ी लिआता हुर्व हैं थोड़े से बचालूंगी जो आपने लिए चलामारे के कां साफिट की आपकाऊं के ऽ यह और गाड़ी हो जाएगी क्योंकि साबुदाना है यह गाड़ा होता है आके जाके इसी लिए लिए लिकिन अगर जो लोग गर्म खाते हैं गरमी पसंद जिनके यहां पर तो फो लोग इसे अच्छे से पकाएंगे जाता देर तक इससे की वह टेक्शर गाड़ा हो जाएग यहां मैं एड़ कर रहे हूं रोज एसेंस मैं पहले भी कहच्छू कि यह टोटल ऑप्शनल है पर डालेंगे तो अच्छा लगेगा अच्छा टेस्ट आएगा रोस पैटल भी डाला है मैंने एक दो यहां पर इससे की कुश्पू और अच्छी आजाए थोड़ी सी उरीजन होने के लिए रखना है इसको इसे लिए और एक तम गाढ़ा टेक्शर ले लेगी और खिचडी और साबुदानी की प्लेटिंग में बाद में आपको पताती हूं तब तक के लिए मैं डिशाउट कर लेती हूं अपनी खीर को और इसको चिल्टोने के लिए रखूंगी और फिर आपसे मिलती हूं खीर की चिलिंग के बाद में लीजे खीर हो गई है चिल्ट गार्निश कर रही हूं मैं यहां पे इलाइची पाउडर और जो बत्र कटे हूए मैंने मेवे रखे थे ना उसके साथ में और मैंने सावन के हिसाब से गार्निशिंग की है मैंने एक बेल थोड़े से फूल लिये है यहां पे आपको जैसी प्लेटिंग करनी आ जैसी गार्निशिंग करनी आप वैसे कर सकते हैँ अपने मूर के साबसे अपने स्वात के साबसे मैंने अपने कितने अच्छी लग रही है मेरी खिचडी भी बनाईएगा खाईएगा खिलाईएगा और कमेंट बॉक्स में बताईगा तब तक के लिए देखते रहेगा मेरे वीडियो डू लाइक शेर एंड कमेंट